दोस्तो अगर आप UK में पढ़ाई करना चाते हो और UK में सेटल होना चाते हो तो इस वीडियो को अंतक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तरीके बताऊंगा जिसमें आप UK में पढ़ाई कर सकते हो free of cost और UK की गवर्मेंट ही आपको living expenses भी देगी allowance के रूप में तो इस वीडियो में मैं आपको scholarship programs के बारे में बताने वाला हूँ और post study work visa के बारे में बताने वाला हूँ जिसको graduate visa बोलते हैं तो अगर आपके पास right information देती है तो आप UK में virtually free of cost भी पढ़ाई कर सकते हो तो दोस्तो UK में studies route जो है वो सबसे आसान रास्ता रहता है जिसमें आपको indefinite leave to remain या permanent residency भी मिल सकती है UK में और UK में ऐसे बहुत सारे scholarship programs रहते हैं जो आपको tuition fee waiver भी दे देते हैं मतलब जो भी आपके institution का fee रहता है वो भी दे देते हैं आपको अलग से allowances भी मिलती है जो की आपके खाने की रहने की और जो आपकी books वगेरा खरीदने की रहती है मतलब आप virtually UK में free of cost भी पढ़ाई कर सकते हो और UK में अगर आप काम करना चालू करते हो तो आपको 9 pounds से 20 pounds per hour बहुत ही आसानी से मिल सकता है मतलब आप अगर छोटे से छोटा भी काम करते हो तो आप 2,000,000 रुपे महीना बहुत ही आराम से कमा लेते हो अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लीजी और बेल आइकन भी दबा दीजी इससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है मैं work visas, study visas and job related opportunities के बारे में videos डालते रहता हूँ तो अगर आपके पास right information रहती है आपको पता रहता है कि आप किस visa के लिए apply कर रहे हो कहां कहां पे आपके लिए job opportunities है तो आप abroad में settle होने का अपना सपना बहुती आसानी से पूरा कर सकते हो और अगर आपको UK से related और especially study visas से related और वी videos चाहिए तो इस video को like and share ज़रूर कर दीजिए यह मेरा indication रहता है जिससे मुझे पता चलता है कि आपको इस type के और videos चाहिए so दोस्तो UK में पढ़ाई करने के लिए बहुत सारे scholarship programs चलते रहते हैं अगर आपको इन scholarship programs के बारे में पता रहता है और अगर आप इन scholarship programs के लिए timely apply करते हो तो आपको सिर्फ एक ही नहीं multiple scholarships मिल सकती है so ऐसे ही मैं कुछ top scholarship programs के बारे में अभी मैं आपको बताने वाला हूँ और मैं आपको different scholarship programs के बारे में links भी इस video के description में दे दूँगा तो आप वो भी refer कर सकते हो जिससे आपको एक awareness लगे कि कितने सारे scholarship programs रेते हैं जहां पर अगर आप apply करो तो आपको scholarship मिल सकती है और किस किस प्रकार की scholarships रेती है तो दोस्तो सबसे पहले आपको scholarship के different types समझने की ज़रुत पड़ती है एक scholarship रेती है जो आपको tuition fee waiver भी देती है और आपको allowance भी देती है UK में रहने का खाने का और आपकी जो भी किताबे वगेरा रेती है उन सब के खरीदने का In fact आपको travel allowance तक मिलता है कुछ AC scholarships रेती है जो आपको सिफ tuition fee waiver देती है कुछ AC scholarships रेती है जो आपको एक certain amount देती है जैसे 10,000 pound या 15,000 pound तक भी आपको scholarship मिल जाती है per year हर scholarship के different eligibility criteria रेती है कुछ AC scholarships रेती है जो आप UK की कोई भी universities या colleges में पढ़ाई करो वो आपको scholarship मिल सकती है कुछ जो scholarship रेती है वो in-house scholarships रेती है मतलब आपने UK में पढ़ाई करना चालू कर चुके हो तो आपकी academic performances के basis पर आपको ये scholarship मिल सकती है तो इस प्रकार से different type of scholarships रेती है तो UK में पढ़ाई करने के बाद आपको PSW भी आसानी से मिल सकता है मतलब post study work visa इसको हम graduate visa भी बोलते है और ये बीच में कुछ समय के लिए बंद हो गया था अब भी वापिस चालू हो चुका है तो अगर आप UK में पढ़ाई कर लेते हो bachelor's degree या master's या PhD तो आपको 2 साल तक UK में रहने और job दूनने की अनुमती मिल जाती है आपको UK में जैसे ही job मिल जाता है उसके बाद आप फिर काम करना चालू कर सकते हो और 5 साल में आपको UK में indefinite leave to remain भी मिल जाता है मतलब आपका जो regular doctor's का visit, checkups, सारी चीजे government ही पैसा उठाती है सिर्फ dental को छोड़के हर प्रकार का medical cost आपके लिए UK की government उठा लेती है और आप जिस company में काम कर रहे हो ये जो बचे कुछे area है जैसे आपको dental insurance नहीं मिलता है UK की government की तरफ से तो जैसे माली जी आपको dental insurance है वो आपका cover नहीं होता है तो जो company का health insurance भी रहता है जिस भी company में काम करोगे वो company आपको health insurance भी provide करती है तो वो उसमें cover हो जाता है तो इसी प्रकार से आपकी जो health की जिम्मेदारी है वो पूरी UK की government के उपर आजाती है दूसरी चीज आपके बच्चों की पढ़ाई भी free हो जाती है in fact अगर आपके बच्चों को कुछ bachelor's या master's degree करनी है ऐसे बहुत सारे free government colleges रहते हैं वहापे भी आप उनको पढ़ा सकते हो वो आपकी choice रहती है कि अगर आप private institution better institution में पढ़ाना चाते हो इसके अलावा अगर आपको loan चाहिए तो आपको loan भी 2-5% के ब्याज के बीच में मिल जाता है which is virtually very low इसलिए आप देखोगे कि UK, Canada या फिर European country जहाँ पर ब्याज दरे बहुत कम रहती है वहाँ पर लोग बहुत सारे real estate purchase करते जाते हैं तो दोस्तो ये तो मैंने आपको कुछ फायदे बता दी है कि अगर आपको UK में permanent residency मिल जाती है तो क्या-क्या आपको benefit हो सकता है अब discuss करते है कि कौन से-कौन से scholarship program से जिनके लिए आप eligible हो तो दोस्तो एक scholarship program रेता है common wealth scholarship program तो ये जो common wealth and fellowship scholarship program रेता है इसमें भी आपको 100% tuition fee waiver और आपको monthly allowances भी मिलते हैं ये उन countries के लिए जहां पर common wealth games जो है वो develop हो रहे हैं और ये जो scholarship program है ये UK की हर university और colleges में valid रहता है अगर आप women हो तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा scholarship program है जो आपको most of the time मिली जाता है इस scholarship program को बोला जाता है British Council Scholarship Program for Women in STEM अगर आप कोई भी science, technology, mathematics या engineering type के program में जाते हो और वहाँ पर पढ़ाई करते हो तो आपको ये scholarship मिलती है ये जो scholarship है usually आपको 50% से 100% तक scholarship provide करती है ये scholarship program जो है ये सिर्फ women के लिए है इसके बाद एक scholarship program रेता है जिसको बोलते है great scholarship program ये जो scholarship program है ये आपको तब मिलता है जब आप master's degree कर रहे हो UK में ये जो scholarship program है ये लगबग हर countries के लिए available है आप इंडिया, पाकिस्तान या फिर चाइना, ताइवान, बांगलादेश, दुबई, साउदी, कतार और कहीं के भी citizen हो आप तो आप ये program में valid हो ये जो program है usually आपको 35% से 100% तक tuition fee waiver दे देता है और कुछ आपको monthly allowance भी देता है अगर आप teacher हो तो आपके लिए एक अच्छा scholarship program है जिसको बोलते AS Honby Trust Scholarship ये scholarship सिफ English language teachers के लिए है ये scholarship government ने इसलिए निकाली है कि UK में हर इंसान को अच्छे से proficiently English समझ में आए और बोलने आए इसके अलावा भी different scholarship programs है मैं आपको कुछ scholarship programs के और नाम बता देता हो और इनके links भी आपको इस वीडियो के description में मिल जाएंगे जैसे Young Cell Scheme Scholarship, Marshall Scholarship, Eura Express UK, Great Wales Scholarship और International Programs तो दोस्तो इसी टाइप से different scholarship programs निकलते रहते हैं UK में और इनमें AC scholarships रहती हैं जिनमें आपको virtually free of cost पढ़ाई हो जाती है अब एक बात आपको ध्यान में रखने की जड़ोते हैं कि हर scholarship program के एक deadline रहती है वो हर साल तह रहती है कि इसी time पे ये deadline रहती है जैसे माल लीजिए Commonwealth and Fellowship scholarship program जो है उसकी deadline usually रहती है 27th January के around तो अगर आप सही time पे इन scholarships को apply करते हो तो आपके chances बहुत ही अच्छे रहते हैं इस scholarship programs के लिए awareness बहुत जरूरी है ज्यादा ता लोग apply ही नहीं करते क्योंकि उनको पता ही नहीं रहता है कि ये scholarship programs है क्या और इनके लिए क्या क्या eligibility criteria रहते हैं सो दोस्तो स्टेडी वीजा एक बहुत ही अच्छा राउट हो जाता है यूके में काम करने का इसके अलावा आप गर बेटे बेटे ओनलाइन अगर जॉब्स के लिए अपलाय करते हो तो आपको अपनी कंट्री से ही यूके में जॉब मिल सकता है उसके लिए आपको बस right opportunities के बारे में पता होना चाहिए आपको कॉनसे platforms में अपलाय करना है वो पता होना चाहिए और आपके पस right tool होना चाहिए जैसे CV and cover letter और आपको थोड़ी मेहनत करने की ज़रुत है आपको regularly jobs के लिए अपलाय करने की ज़रुत है अगर आप ये कर लेते हो तो आपको अपनी country में बेटे-बेटे online ही job मिल सकता है UK में और दोस्तो ऐसे बहुत सारे लोगों के jobs लगते रहते हैं UK ने जैसे announce किया था कि जून तक 5 लाख लोगों को employment देंगे जिसमें से लगबख सारे लोगों को job मिल चुके है ये उनी लोगों को job मिले जो regularly jobs के लिए apply कर रहे थे UK की government जो promise करती है वेसा काम भी करती है तो इसी duration में जितने लोगों ने apply किया होगा उसमें से काफी लोगों के job लग भी गए हो तो दोस्तो आप आज से ही jobs के लिए apply करना चालू कर सकते हो या अगर आपको study visa के रूप में जाना है study visa को tier 4 visa भी बोला जाता है अगर आप tier 4 visa के रूप में जाना चाते हो तो उसमें भी जा सकते हैं उसमें भी बहुत अच्छी opportunities है तो दोस्तो आपके पस opportunities बहुत सारी है आपको बस सही platform में apply करना है और definitely you will get a job और मैं अपने videos में बताते ही रहता हो कि किन platforms में आप apply कर सकते हो कहां कहां पे opportunities चल रही है तो अगर आप सिर्फ उनी opportunities में भी apply कर लेते हैं तो आपको definitely result मिलेगा UK में ऐसे 50,000 से ज़्यादा employers है जो आपको hire करने को ready है अगर आप सही employer को approach करते हो और आपका सही professional conduct रेता है तो definitely आपको job मिलेगा So guys, अगर आपको मुझसे counseling चाहिए या CVN cover letter बनवाना है तो आप मुझे Instagram पर approach कर सकते हो Approach तभी कीजिएगा जब आपको कोई service लेगी हो Yes, मैं बहुत सारी Instagram Reels भी डालते रहता हो So that's all for this video, I wish you all the best and see you in the next video